माता जी ने यह बताया कि जब वो बूढ़ी औरत मरी तो ना, जब वो मरी तो कई सालों कई दिनों तक बॉडी घर में पड़ी रही। उस बूढ़ी औरत की स्पिरिट उस घर में अभी भी है। तो अनुराग जब ये बात सुनता है, अनुराग और अनुराग की बहन, वो कहते हैं स्पिरिट घर में है मतलब। उन्होंने कहा कि बेटा कोई भी इंसान मरता है ना तो उनके परिवार वाले क्रियाक्रम वगैरह बहुत चीज़ें करते हैं, लेकिन उस बूढ़ी औरत के परिवार में कोई भी नहीं बचा था और काफ़ी टाइम तक बॉडी घर में थी, तो उस औरत का क्रियाक्रम वगैरह कुछ भी नहीं हुआ, सीधा हॉस्पिटल लेके उस बॉडी को डाल दिया गया। कहते हैं फिर उन्होंने ये बताया कि जैसे ही आप यूएसए वाले घर में एंटर हुए तो सबसे पहले उस बूढ़ी औरत की जो aatma थी, सबसे पहले कहते हैं पहले के जो बड़े बूढ़े बुजुर्ग कोई भी पूजा पाठ या कोई भी रिचुअल परफॉर्म करते थे, उसके पीछे ना एक लॉजिक होता था। लेकिन जो हमारी आजकल की सो कॉल्ड न्यू जनरेशन है, मैं हालांकि उसमें सबको इंक्लूड नहीं करूँगा, लेकिन फिर भी हमारी जनरेशन का एक बहुत मेजर पार्ट इन सब पूजा पाठों को, रिचुअल्स को ना बहुत स्टूपिड समझता है। और आज मैं बैंगलोर के एक ऐसे लड़के की story लेके आया हूँ जिसने इन सब पूजा पाठों को, रिचुअल्स को बहुत स्टूपिड समझ के इग्नोर किया और उसकी वजह से उसकी लाइफ में एक ऐसा इंसिडेंट हुआ जो शायद वो लड़का और उसकी फैमिली कभी भी नहीं भूल पाएंगे। So hey guys, what's up, it's me Shivam and welcome to my another podcast. और आज के पॉडकास्ट में मैं बैंगलोर के अनुराग के बारे में बात करने वाला हूँ। सीन ये है कि अनुराग बैंगलोर की एक बहुत अच्छी एमएनसी में जॉब करता है। उसकी फैमिली में उसके पापा हैं जो बैंक के रिटायर्ड ऑफिसर हैं, तो अपना मेजरली टाइम घर पे स्पेंड करते हैं। उसकी जो मम्मी है अनुराग की, वो घर संभालती है और अनुराग की एक छोटी बहन है जो अपनी स्टडीज़ कंटिन्यू कर रही है। अब सीन ये है कि हम लाइफ में कोई भी बिजनेस करते हैं या जॉब करते हैं, चाहे कोई भी XYZ काम करते हैं, हर किसी को लाइफ में ना ग्रोथ चाहिए होती है। अनुराग जिस मल्टीनेशनल कंपनी में काफ़ी टाइम से जॉब कर रहा था, उसमें ना उसकी प्रमोशन नहीं हो पा रही थी। उसने 1 साल काम किया, 2 साल काम किया, करते करते 5 से 6 साल हो गए थे, लेकिन कोई अच्छी प्रमोशन नहीं मिल पा रही थी उसको। उसने काफ़ी टाइम लगाया, अपने बॉस को कन्विंस किया, बोला, ओवर टाइम भी किया, बट कुछ भी वर्क नहीं किया।
तो एट the and अनुराग ने सोचा कि एक काम करता हूँ, इस कंपनी में मेरी प्रमोशन नहीं हो रही है तो किसी और कंपनी में मैं स्विच कर लेता हूँ। अब अनुराग ने बैंगलोर की कुछ कंपनीज में अपने रेज्यूमे फॉरवर्ड करे। लकीली 3 से 4 महीने के बाद एक बहुत ही अच्छी कंपनी से, बैंगलोरी कंपनी से अनुराग को बहुत अच्छा पैकेज ऑफर हुआ। मतलब ऑलमोस्ट डबल। जैसे अभी राइट now for example वो 10 लाख के पैकेज पे है तो एकदम से उसको 18-19 लाख का पैकेज मिला, जो कि उसके लिए बहुत बड़ी बात थी। तो अनुराग ने स्विच किया। अब किसी भी कंपनी में जब हम जॉब करते हैं तो स्टार्टिंग में एक ट्रेनिंग पीरियड होता है। अनुराग ने 15-20 दिन का ट्रेनिंग पीरियड था, वो कंप्लीट किया। उसके बाद जो अनुराग की नई वाली कंपनी के जो सीनियर्स थे उन्होंने अनुराग को बोला कि ना हमारी जो कंपनी का हेड ब्रांच है वो यूएसए में है, तो आपके कैलिबर को देखते हुए हम एक काम करते हैं, आपको यूएसए वाले अपने मेन हेड ऑफिस में शिफ्ट कर देते हैं। अब अनुराग एकदम से शॉक्ड हुआ, तो उसने अपनी फैमिली से पूछा कि ऐसे ऐसे चीज़ें हो रही है, हमारी पूरी फैमिली को यूएसए जाना पड़ेगा, मैं वहीं से काम करूँगा। तो एकदम से जब उसकी फैमिली को ये पता चला तो वो सोचने लग गए कि क्या करेंगे, एकदम से शिफ्ट कैसे करेंगे, रहेंगे कहाँ पे, कैसे क्या। लेकिन जो अनुराग की नई वाली कंपनी थी वो अनुराग को बहुत अच्छा पैकेज तो दे ही रही थी, उसके अलावा यूएसए में एक बहुत अच्छा घर और एक गाड़ी प्रोवाइड कर रही थी। तो अनुराग और उसकी फैमिली ने फाइनली डिसाइड किया कि हम शिफ्ट हो जाएंगे। कुछ दिनों के बाद अनुराग और उसकी पूरी फैमिली यूएसए शिफ्ट हो गए। अब जब वो यूएसए वाले घर में उन्होंने एंटर किया तो अनुराग के मम्मी और पापा ने ये बोला कि बेटा कोई भी नई जगह पे हम जाते हैं, कहीं भी शिफ्ट करते हैं या कोई भी शुभ काम करते हैं तो एक छोटा सा हवन और पूजा करवाते हैं, तो मेरी मानो तो पूजा करवा लो। लेकिन जो अनुराग और उसकी बहन थे वो इन सब चीज़ों को ना बहुत इग्नोर करते थे और स्टूपिड समझते थे कि पापा ये यूएसए है, क्या आप पूजा पाठों के चक्करों में पड़ रहे हो, यहाँ पे कहाँ कोई पंडित भी नहीं मिलेगा, सारी तैयारियाँ करनी पड़ेगी, तो आप रहने दो, आप नॉर्मल मंदिर बना लो और चालू करते हैं। अनुराग के पापा ने मम्मी ने समझाया, लेकिन वो दोनों नहीं माने, तो उन्होंने कहा कोई दिक्कत नहीं, आप जैसे कहते हो वैसे कर लेते हैं। अब 4 से 5 दिन उन्होंने शिफ्टिंग में लगाए। कुछ दिन के बाद अनुराग ने यूएसए में अपनी जॉब कंटिन्यू करी और जो अनुराग की बहन थी उसने वहाँ पे नया वाला कॉलेज में उसने एडमिशन लिया और अपनी स्टडीज़ कंटिन्यू करी। अब सीन ये हुआ कि जब 5-7 दिन बाद शिफ्टिंग हो गई तो कुछ दिन बाद क्या होता है, अनुराग की जो मम्मी है उनको ना हल्का सा बॉडी में पेन होना स्टार्ट होता है। स्टार्टिंग में लेग्स में पेन होता है, धीरे धीरे करते हुए हेडेक होने लग जाता है, फिर करते करते सारा पेन बैक में आ जाता है। जो मेजरली पेन होता है ना वो बैक में जो हिप बोन होती है उसमें होता है।
और उसके अलावा हेडेक इतना रहने लग जाता है कि उन्होंने कई मेडिसिन्स भी ट्राई की बट वो उससे कुछ रिलीफ नहीं मिलता। एक दिन हुआ, 2 दिन हुआ, जब अनुराग को ये पता चला कि उसकी मम्मी की हालत ख़राब है, तो अनुराग ने ये कहा कि मम्मी कोई दिक्कत नहीं है, हो सकता है कि आपने शिफ्टिंग के दौरान कोई नस वस खिंच गई हो या ऐसा कुछ हो गया हो, तो टेंशन मत लो, हम किसी डॉक्टर को दिखा लेते हैं। अब अनुराग अपनी मम्मी को डॉक्टर के लिए गया तो डॉक्टर ने नॉर्मल बोला कि एकदम से आप इंडिया से शिफ्ट हुए हो, नए एनवायरनमेंट में आए हो, नया एटमॉस्फेयर है और सब चीज़ें चेंज है, तो एक काम करते हैं, मैं आपको कुछ दवाइयाँ लिख के दे रहा हूँ, कुछ प्रिकॉशंस आप लीजिए, ठीक हो जाओगे। उन्होंने कहा ठीक है। हफ्ता भर, 10 दिन, 15 दिन में मेडिसिन्स ली, लेकिन ना जब तक उन मेडिसिन्स का असर बॉडी में रहता था, जब तक थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता था, लेकिन रात को जैसे ही असर ख़त्म हुआ वापस पेन स्टार्ट होने लग गया। करते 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 महीने सवा महीने में वो पेन इतना बढ़ गया कि ना अनुराग की जो मम्मी थी वो ना हल्के झुक के चलना स्टार्ट कर दिया। अब जैसे हम घर में बात करते हैं, अनुराग कहता अपनी मम्मी से, मम्मी आप बूढ़े हो गए हो क्या, ऐसे क्यों चलते हो? तो अनुराग की मम्मी ने कहा कि बेटा मेरी बैक में इतना पेन हो रहा है कि मैं स्ट्रेट भी खड़ी नहीं हो पा रही। तो उन्होंने कहा कि एक काम करते हैं, हम डॉक्टर चेंज करते हैं, हो सकता है कोई ऐसा मेजर इशू हो गया हो आपको। उन्होंने यूएसए के 2-3 डॉक्टर्स को दिखाया, लेकिन सब ने नॉर्मल पेन किलर्स दिया, कुछ किसी डॉक्टर ने ना स्टेरॉइड्स भी दी। स्टेरॉइड्स की वजह से क्या हुआ, अनुराग की जो मम्मी है ना उनका वेट गेन बहुत ज़्यादा हो गया, तो पूरी बॉडी में इतनी सारी बीमारियां पैदा हो गई कि पूछो मत। अब करते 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 ये जो पेन वाला, ये डॉक्टर्स चेंज करना और ये सब ना 2 से 3 महीने निकल गए। अब करते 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 जब कुछ महीने निकल गए और अनुराग की मम्मी की तबीयत दिन बर दिन बदतर हो गई, तो अनुराग ने ना सोचा कि एक काम करता हूँ, ये नॉर्मल डॉक्टर्स को छोड़ के ना कोई अच्छे डॉक्टर को दिखाता हूँ। तो अनुराग ने यूएसए के टॉप मोस्ट डॉक्टर को हायर किया और उनको दिखाया। तो डॉक्टर्स ने जब चेक किया तो उसने ये बताया कि ना आप ऑलरेडी कई डॉक्टर्स को दिखा चुके हो, तो हम एक काम करते हैं, आपकी मम्मी को ना हमारे हॉस्पिटल में एडमिट कर लेते हैं, कुछ दिन उनको ऑब्जर्वेशन में रखते हैं और देखते हैं मेन प्रॉब्लम क्या है, जड़ क्या है प्रॉब्लम की। उन्होंने कहा ठीक है। अब हॉस्पिटल में अनुराग की मम्मी एडमिट हो गई। सीन ये हुआ कि ना तबीयत में सुधार नहीं आया। डॉक्टर्स ने मेडिसिन्स की डोज डबल कर दी, स्टेरॉइड्स की डोज डबल कर दी। इधर स्टेरॉइड्स की वजह से अनुराग की मम्मी का वेट गेन होता जा रहा है और करते करते ना उसकी मम्मी ना बहुत ज़्यादा गुस्से में रहने लग गई, बूढ़े लोगों की तरह बात करना, बॉडी शिवर करना, और मतलब ऐसा लगता था कि उसकी मम्मी ना बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है। छोटी छोटी बात पे इरिटेट होना, मतलब बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम। करते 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 जो घूमता दर्द था, जो कभी घुटनों में होता था, कभी पिंडलियों में होता था, कभी चेस्ट में होता था, कभी हाथों में होता था, उसकी मम्मी को जो मेजर पेन था ना वो बॉडी के बैक पार्ट में, मतलब हिप्स में और स्पाइनल कॉर्ड में दिक्कत रहने लग गई। और जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम थी वो हेडेक की थी, मतलब सर के पीछे वाले पार्ट में सबसे ज़्यादा इशू रहता था। ऐसा लगता था कि इसने ना चोट मारी है, कोई चोट लग गई है जो ठीक नहीं हो रही। ऐसे करते करते अनुराग की जो मम्मी है वो I think 20 से 25 दिन हॉस्पिटल में एडमिट रही। तो कुछ दिनों में अनुराग क्या ऑब्जर्व करता है कि ना जो उसकी जॉब से अर्निंग है उसका 80-90% पार्ट ना सारा मेडिसिन में जा रहा है और हॉस्पिटल के अंदर ही लग रहा है। एक टाइम ऐसा आया कुछ महीनों के अंदर, मतलब जब वो एडमिट हुई तो जब नेक्स्ट मंथ आया तो अनुराग ने ये सोचा कि ना मैं ये इतने सारे एक्सपेंसेस बेयर नहीं कर पाऊंगा, तो एक काम करता हूँ, अपनी मम्मी को डिस्चार्ज करा लेता हूँ, जो होगा देखा जाएगा। अब जब अनुराग की मम्मी को घर पे लेके आ गए डिस्चार्ज करवा के, तो उन्होंने जो हॉस्पिटल में मेडिसिन्स दी जा रही थी वो सेम मेडिसिन्स घर पे देना स्टार्ट कर दिया। कुछ स्टेरॉइड्स भी दे जा रहे थे, वो स्टेरॉइड्स भी घर पे देना स्टार्ट कर दिया। लेकिन ना बॉडी में, तबीयत में कोई सुधार नहीं आया। करते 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 ना तबीयत दिन बर दिन बदतर। और अब क्या होने लग गया था कि ना जो अनुराग की मम्मी थी उनके स्वभाव में चेंज आना स्टार्ट हो गया। मतलब वो अपना मेजरली टाइम बेड पे स्पेंड करती, जब चलना भी होता, वॉशरूम भी जाना होता तो किसी का सहारे से चलती थी। मतलब इतनी ज़्यादा हालत ख़राब हो गई थी कि उनका उठना भी मुश्किल हो गया था बेड से। अब क्या होता है उसी दौरान, जैसे मैंने आपको बताया कि अनुराग के जो पापा हैं वो अपना मेजरली टाइम घर पे स्पेंड करते हैं, तो ना उनको यूट्यूब चलाना बहुत पसंद होता है। तो एक दिन ना स्क्रॉलिंग करते करते जो हमारे बागेश्वर धाम वाले दिनेंद्र शास्त्री जी हैं उनकी वीडियो पॉपअप होती है, तो उनकी वीडियो क्लिक करते हैं और देखना स्टार्ट करते हैं। करते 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 ना उनको उनकी वीडियोस इतनी ज़्यादा पसंद आती है कि रोज़ ना वो उसको हैबिट बना लेते हैं कि जब भी उनकी वीडियोस आए, चाहे कितनी भी लंबी वीडियोस हो, वो रोज़ देखते हैं उनकी वीडियोस। और जैसे हम जानते हैं कि जो हमारे बागेश्वर धाम वाले दिनेंद्र शास्त्री जी हैं, उनका जब भी कहीं दरबार लगता है तो ना लाखों लोगों की भीड़ होती है हमेशा। और वो हमेशा अपनी वीडियोस में ये बताते हैं कि लाखों लोगों की भीड़ के चक्कर में अगर कोई इंसान ऐसा है जो बहुत ज़्यादा परेशान है, किसी का नंबर नहीं आ पा रहा है, या फिर कोई ऐसा इंसान है जो इंडिया से बाहर रहता है, जो मेरे तक नहीं पहुंच पा रहा है, वो ना वीडियोस में उनके लिए ना उपाय बताते हैं कि आप घर बैठे बैठे Bageshwardham Balaji सरकार के नाम की अर्जी कैसे लगा सकते हो। तो एक दिन जब उनके पापा, अनुराग के पापा जब वीडियो देख रहे होते हैं तो हमारे शास्त्री जी ना उनको वीडियो के अंदर एक उपाय बताते हैं कि जो भी लोग मेरे तक नहीं पहुंच पा रहे हैं और घर में बहुत ज़्यादा संकट है या घर में ऐसी कोई बीमारी है जो निकल नहीं पा रही, तो आप एक नारियल लीजिए, उस पर लाल कपड़ा बांधिए, 2 लौंग रखिए और बागेश्वर धाम के नाम का नारियल स्थापित कर दीजिए घर के मंदिर में। और साथ में ना उन्होंने एक मंत्र दिया कि आपको इस मंत्र का 21 दिन तक चैंटिंग करनी है, इस मंत्र का जाप करना है और फिर उस नारियल को जल में प्रवाहित कर देना है, बहा देना है। उन्होंने कहा ठीक है। अब अनुराग के पापा ने ऑब्जर्व किया कि जब डॉक्टर चेंज कर दिए कुछ नहीं हो रहा, हॉस्पिटल में एडमिट करवा दिया कुछ भी नहीं हो रहा, पंडितों को दिखा दिया कुछ भी नहीं हो रहा, तो उन्होंने सोचा कि मरता क्या नहीं करता, कर लेता हूँ। उन्होंने स्टार्टिंग में अनुराग और उसकी बहन से बोला कि मैं ये ट्राई कर रहा हूँ। तो अनुराग ने कहा कि पापा हम किन चक्करों में पड़ रहे हो, आपको पहले भी मना किया था कि हम यूएसए में रह रहे हैं, आप बेकार में वहम कर रहे हो, मत करो। लेकिन अनुराग के पापा नहीं माने, उन्होंने ये सारा नारियल लेके संकल्प करना वो सब कर दिया। अब ना जैसे मैंने बताया कि जो हमारे बागेश्वर धाम वाले शास्त्री जी हैं, उन्होंने 21 दिन का संकल्प बताया था मंत्र का जाप करने का नारियल रख के, तो अनुराग के पापा ने सेम किया। अब ना अनुराग के पापा ना रोज शाम को जाप करते थे, उसके बाद खाना खाया और सो जाते थे। अब एक दिन बीता, 2 दिन बीते, तीसरे दिन बीता, चौथा दिन आया। अनुराग के पापा जब जाप करके सोते हैं तो उनको ना बहुत अजीब सा सपना आता है। वो सपने में क्या देखते हैं कि ना वो अपने यूएसए वाले घर के बाहर हैं, घर के आसपास ना घर के बाहर गेट के बाहर बहुत सारे बंदर खड़े हैं। और जैसे यूजुअली क्या होता है, हम बंदरों को केला खाते हुए देखते हैं या लड्डू खाते हुए देखते हैं, ऐसे कुछ खाते हुए देखते हैं। सपने में ना अनुराग के पापा जिन बंदरों को देखते हैं उन बंदरों के ना हाथ में माला होती है। अनुराग के पापा सपने में ये चीज़ देखते हैं कि घर के आसपास बंदर है, घर के अंदर बंदर है, घर की छत पे बंदर है, मतलब पूरे घर में बंदर ही बंदर है, वो भी लाल रंग के। तो अनुराग के पापा ये सपना देखते हैं और उठ जाते हैं। अब अगले दिन वो सोचते हैं कि मेरे को ये क्या सपना आया, मतलब ये क्या मतलब है, मेरे को बंदर क्यों दिखाई दिए। फिर वो सोचते हैं कि हो ना हो ये मैं जो ये जाप कर रहा हूँ, संकल्प कर रखा है, ऐसा लग रहा है कि ये कोई Hanumanji का संकेत है, क्योंकि Hanumanji का संकेत अधिकतर वानरों के हिसाब से होता है, बंदर ऐसे संकेत देते हैं वो। तो ये हो ना हो मैं सही जा रहा हूँ, हो सकता है अगर सब ठीक रहा तो मेरी वाइफ की तबीयत ठीक हो जाए। ठीक है, अब उनका जाप रेगुलर स्टार्ट रहता है।
9वें 10वें दिन क्या होता है, अनुराग के पापा को दोबारा सपना आता है। सपने में वो क्या देखते हैं कि जिस कमरे में अनुराग की मम्मी बेड पे रेस्ट कर रही होती है, उस वाले कमरे में फिर से उनको बंदर दिखाई देते हैं। इस बार उनको ना अनुराग की मम्मी जिस बेड पे लेटी होती है उसके ऊपर ना एक सिंदूरी पीले रंग का ना एक चक्र दिखाई देता है, और उसमें क्या दिखता है कि वो चक्र अनुराग की मम्मी के बिल्कुल ऊपर बना हुआ है, कोई मतलब जैसे यंत्र होता है ना, ऐसा कोई यंत्र है, और अनुराग की मम्मी के अंदर से ना कोई ब्लैक कलर का धुआं उस यंत्र के अंदर जा रहा है, और दो वानर, एक पैर के पास और एक अनुराग की मम्मी के बेड पे सर की तरफ, दो वानर बैठे हुए हैं। ये सपना आता है, फिर वो उठ जाते हैं। वो फिर सोचते हैं, लेकिन वो खुश होते हैं कि मेरे को ऐसा लग रहा है कि Balaji कोई चमत्कार करने वाले हैं। ठीक है, अब ये वाला सपना भी पूरा हो जाता है। कुछ दिनों के बाद 14 या 15वें दिन क्या होता है, अनुराग की जो मम्मी है उनकी तबीयत ना ठीक होने के बजाय और ज़्यादा ख़राब हो जाती है। मतलब उनकी मम्मी इतनी चिड़चिड़ी स्वभाव की होती है कि सामान इधर उधर फेंक देना, अनुराग के पापा अगर उनको खाना दे रहे हैं खाने की थाली उठा के फेंक देना, दवाइयाँ लेने से मना कर देना, मतलब ना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा गुस्से में आने लग जाती है हमेशा, रात को चिल्लाना। तो अनुराग और अनुराग की बहन कहते हैं कि पापा आप ये सब जो चीज़ें कर रहे हो मेरे को ठीक नहीं लग रही, मम्मी की तबीयत ठीक होने के बजाय ख़राब हो रही है, तो आप प्लीज़ ये सब बंद कर दो। तो अनुराग के पापा सोचते हैं कि मैं नॉर्मल पूजा पाठ ही तो कर रहा हूँ, और जहाँ पे मैं साक्षात बागेश्वर धाम वाले Balaji का नाम ले रहा हूँ वो गलत क्या है? जब करोड़ों लोग रोज ठीक हो रहे हैं तो कुछ गलत तो हो ही नहीं सकता। मैं कोई गलत चीज़ तो कर नहीं रहा, कोई ब्लैक मैजिक तो कर नहीं रहा, मैं तो नॉर्मल Balaji के मंत्रों का जाप कर रहा हूँ। वो उनकी बात इग्नोर करते हैं और कंटिन्यू करते हैं। अब क्या होता है, जब संकल्प पूरा होने वाला होता है 18वें 19वें दिन, अनुराग के पापा को फिर से सपना आता है। सपने के अंदर उनको क्या दिखाई देता है कि अनुराग के पापा यूएसए वाले घर में ड्राइंग रूम की चेयर पे बैठे हुए हैं और ना बहुत सारे वानर उनके पैर के पास हैं और वो ना उनको लड्डू खिला रहे हैं, अनुराग के पापा सपने के अंदर। अब सपना पूरा हो जाता है। अगले दिन 18वें 19वें दिन अनुराग के पापा सोचते हैं कि आज तो बहुत अच्छा सपना आया है, मैं खुद अपने हाथ से बंदरों को लड्डू खिला रहा हूँ, तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि मेरा 21 दिन का संकल्प पूरा होते ही मेरी वाइफ ठीक हो जाएगी। ठीक है, 21 दिन का संकल्प पूरा हो जाता है। 22वें 23वें दिन ना थोड़ा बहुत अनुराग की मम्मी है उनकी तबीयत में सुधार आना चालू होता है। करते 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 उनकी मम्मी खाना खाना स्टार्ट करना, दवाइयाँ टाइम पे लेना, बॉडी में पेन कम होना और स्वभाव वापस पहले की तरह शांत हो जाना, चलना फिरना, सबसे बात करना, काफ़ी चीज़ों में बहुत सुधार आता है। ऐसे करते करते अनुराग और अनुराग की बहन देखते हैं कि पापा ने जो भी किया हो सकता है उसकी वजह से ठीक हो गया हो। तो अनुराग के पापा कहते हैं कि देखा, मैंने बोला था ना कि जहाँ Balaji का नाम है वहाँ चमत्कार होते हैं। तो अनुराग कहते हैं कि पापा मेरे को अभी भी नहीं लगता है कि आपके इस चमत्कार की या आपके इन जाप की या घर में नारियल रखने से ये सब हुआ है, लेकिन फिर भी चलो जो भी है, चाहे डॉक्टर ने ठीक किया हो, चाहे दवाइयों ने ठीक किया हो, चाहे आपके इन पूजा पाठों ने ठीक किया हो, मम्मी का ठीक होना ज़रूरी है। उन्होंने कहा ठीक है। अब ये चीज़ ठीक हो जाती है, घर का माहौल नॉर्मल हो जाता है। कुछ दिनों बाद जब सब कुछ ठीक हो जाता है तो अनुराग और अनुराग की फैमिली ये कहते हैं कि हम काफ़ी टाइम से घर में डिस्टर्ब थे और काफ़ी टाइम हो गया, हमको इंडिया वापस गए, तो एक काम करते हैं, दिवाली नज़दीक है, एक काम करते हैं इंडिया चलते हैं, जो हमारी दिवाली है वो बाकी रिलेटिव्स के साथ मनाएंगे पुराने टाइम की तरह। तो अनुराग ने कहा ठीक है, क्योंकि काफ़ी टाइम से वो लोग परेशान थे, तो उन्होंने सोचा था कि मम्मी को भी थोड़ा चेंज हो जाएगा, वो अपने रिश्तेदारों से मिल लेगी, तो इंडिया चलते हैं। वो इंडिया आ जाते हैं। अब अनुराग के जो पापा है उनके दिमाग में ये चलती है कि ना ये हो ना हो, मैंने जो संकल्प लिया उसी से ठीक हुआ है, लेकिन मैं प्रूफ कैसे करूं, अपने बच्चों को ये कैसे बताऊं कि पूजा पाठ रिचुअल्स स्टूपिड नहीं होते। तो ना अनुराग के पापा क्या करते हैं, अपने किसी दोस्त यार से बात वात करते हैं। उनका ना एक दोस्त बताता है कि ना यहाँ से कुछ दूरी पर दिल्ली में एक माता जी बैठते हैं और ना लोग रोज़ हज़ारों लोग उनके पास ठीक होने के लिए आते हैं, जिनके ऊपर भूत प्रेत का या फिर घर में ऐसी कोई परेशानी जो ठीक नहीं हो रही, उनके पास माता जी के पास लोग आते हैं और ठीक होते हैं। उन माता जी के अंदर कहते हैं कि साक्षात काली माता की सवारी आती है। तो अनुराग के पापा बहुत खुश होते हैं कि मतलब ऐसी भी कोई जगह है। तो अनुराग के पापा अनुराग की मम्मी और अनुराग को और उनकी बहन को बिना बताए पहले अकेले जाते हैं उन माता जी से मिलने। अब वहाँ जब वो जाते हैं तो उनका नंबर आता है। वो जैसी माता हाजिरी में होती हैं तो बोलती हैं कि बता, पूछ क्या पूछना है। तो अनुराग के जो पापा होते हैं वो सब कुछ बताते हैं कि ऐसे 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 मेरे साथ प्रॉब्लम हुई। तो उन्होंने कहा ठीक है, अब बता क्या चाहता है। वो कहते हैं कि मेरे को ये जानना है कि ये हुआ क्या था और ये ठीक कैसे हुआ। तो जब माता जी हाजिरी में होती है वो कहती है मेरे से क्या पूछ रहा है। अनुराग के पापा को सामने बैठे अनुराग के पापा, ऐसे ऐसे मारती है ताली और बोलती है, मेरे से क्या पूछ रहा है, घर में साक्षात Balaji है, मेरे को क्यों बोल रहा है, तू भी तो लेके आया है, तूने तो बुलाया है उनको, मेरे से क्या पूछता है। तो अनुराग के पापा ने एकदम शॉक्ड हो जाते हैं कि इनको कैसे पता कि मैंने ये सब किया था। कहना तूने जो किया था वो कामयाब हुआ है, घर में बैठा है Balaji. तो कहते हैं कि माता मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, प्लीज़ विस्तार से बताइए कि हुआ क्या है। कहती ऐसे नहीं बताऊंगी, पहले अपनी पत्नी को और अपने बच्चों को लेके आ, जो तेरे दोनों बच्चे नास्तिक है ना, जो इन सब चीज़ों को पागल समझते हैं, पहले उनको लेके आ, पहले उनको विश्वास दिलाऊंगी और फिर सब कुछ बताऊंगी हुआ क्या था। तो अनुराग के पापा शॉक्ड होते हैं, वो सोचते हैं कि मेरे बच्चे तो ये सब चीज़ें नहीं मानते, मैं कैसे लेके आऊँगा उनको। पर वो जैसे तैसे करके 2-5 दिन में अपनी पूरी फैमिली को कन्विंस करके ले आते हैं। अब जब पूरी फैमिली के साथ अनुराग के पापा दिल्ली में माता जी के पास पहुंचते हैं, उनका नंबर आता है। तो वो कहते हैं माता मेरी पूरी फैमिली आगे बताओ। तो माता जी उनको ये बताती है कि सबसे पहले आप ये बताओ कि आपने कोई घर चेंज किया था। तो अनुराग के पापा कहते हैं जी माता, एक्चुअली मेरा जो बेटा है उसकी बैंगलोर से नौकरी लग गई थी यूएसए में, तो हमको वहाँ पे नया घर कंपनी ने दे दिया था और एक गाड़ी भी दी थी, तो हम लोग पूरी फैमिली वहीं शिफ्ट हो गए थे। तो माता जी बोलते हैं कि आपने जब नया घर में आप लोग शिफ्ट हुए तो आपने कोई पूजा पाठ या कोई हवन करवाया था? तो अनुराग के पापा कहते हैं कि हम करवाना चाह रहे थे, लेकिन मेरे दोनों बच्चे हैं वो इन सब चीज़ों में नहीं मानते, तो उन्होंने मना कर दिया। तो माता जी कहती है कि हुआ क्या कि आप जिस घर में गए वो घर कम से कम 8 से 10 साल बंद पड़ा था। तो कहते हैं फिर उन्होंने ये बताया कि ना आप जिस घर में 10 साल बाद गए, 8 से 10 साल बाद आप जब यूएसए शिफ्ट हुए, उस घर के अंदर एक बूढ़े हस्बैंड वाइफ रहते थे और उनका एक बेटा रहता था जो मैरिड था। एक कार एक्सीडेंट के अंदर उनके बेटे की और वाइफ की डेथ हो गई थी। तो घर में काफ़ी सालों तक खाली वो बूढ़े हस्बैंड और वाइफ रहते थे। कुछ सालों बाद क्या होता है कि हस्बैंड की हार्ट अटैक से डेथ हो जाती है। अब घर में बचा कौन? बूढ़ी औरत। करते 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 कुछ साल बाद ना एक दिन क्या होता है, जो वो बूढ़ी औरत होती है वो ना किचन में काम कर रही होती है कि किसी वजह से ना उसका ना पैर स्लिप हो जाता है। जैसे उसका पैर स्लिप होता है, सबसे पहले उसकी जो पीछे हिप की बोन है वो क्रैक हो जाती है, और स्लिप होने की वजह से ना उस बूढ़ी औरत के ना सर पे पीछे चोट आ जाती है। और ऑन the spot जैसे पीछे चोट आई, ब्रेन पे चोट लगी और ऑन the spot वो मर जाती है।
अब क्या होता है कि वो मर गई, घर में कोई बचा नहीं, जो उनके बच्चे थे उनकी डेथ हो गई। कुछ साल पहले जो बूढ़ा उनका हस्बैंड था उसके हार्ट अटैक से डेथ हो गई। तो जब वो लेडी मरी तो ना कई दिनों तक उसकी बॉडी ऐसी पड़ी रही। जब कई दिनों बाद आस पड़ोस के लोगों ने ऑब्जर्व किया कि जो वो बूढ़ी औरत है ना बाहर आ रही है और घर के बाहर न्यूज़पेपर्स पड़े हैं और कुछ भी हलचल नहीं हो रही, तो ना वो पुलिस को फ़ोन करते हैं कि कुछ अजीब सा है, आप एक बार प्लीज़ चेक कीजिए। तो जैसे यूएसए में आपको पता होगा कि फॉरेन कंट्री में क्या होता है, कोई भी दिक्कत होती है ना तो लोग सीधा पुलिस को फ़ोन करते हैं। पुलिस जैसे तैसे करके आती है, वो घर की डोर बेल को रिंग करते हैं, कोई जवाब नहीं आता। तो फिर पुलिस वाले घर को तोड़ देते हैं। घर को तोड़ते ही क्या देखते हैं, घर के अंदर ना स्मेल आ रही है बहुत ज़्यादा, मतलब जैसे कोई सड़ गई हो कोई चीज़। वो पूरे घर की छानबीन करते हैं, किचन में ये देखते हैं कि एक डेड बॉडी पड़ी है जो कि बिल्कुल नीली पड़ चुकी है और बदबू आ रही है उसमें बुरी तरीके से। वो एक सीधा क्या करते हैं, बॉडी को बुलाते हैं, एम्बुलेंस को बुलाते हैं, बॉडी को लेते हैं और सीधा हॉस्पिटल भेज देते हैं। हॉस्पिटल में पोस्टमार्टम वगैरह होता है, सारा रीज़न निकल के आता है कि ऐसे ऐसे इस औरत की डेथ हुई थी, स्लिप होने की वजह से इसकी हिप की बोन टूट गई और पीछे सर पे चोट आई है, उसकी वजह से वो मर गई ऑन the spot. तो बॉडी ना इतनी ज़्यादा डीकम्पोज हो चुकी होती है कि वो सीधा उनको, जैसे हॉस्पिटल्स में होता है ना, जिस बॉडी को फाड़ के चेक करते हैं, पोस्टमार्टम वगैरह करते हैं, उसको जिप लॉक में बंद करके रेफ्रिजरेटर में रख देते हैं, एक पूरा एरिया होता है उसके लिए। तो उन्होंने भी वही किया। माता जी ने यह बताया कि जब वो बूढ़ी औरत मरी तो ना, जब वो मरी तो कई सालों कई दिनों तक बॉडी घर में पड़ी रही। उस बूढ़ी औरत की स्पिरिट उस घर में अभी भी है। तो अनुराग जब ये बात सुनता है, अनुराग और अनुराग की बहन, वो कहते हैं स्पिरिट घर में है मतलब। उन्होंने कहा कि बेटा कोई भी इंसान मरता है ना तो उनके परिवार वाले क्रियाक्रम वगैरह बहुत चीज़ें करते हैं, लेकिन उस बूढ़ी औरत के परिवार में कोई भी नहीं बचा था और काफ़ी टाइम तक बॉडी घर में थी, तो उस औरत का क्रियाक्रम वगैरह कुछ भी नहीं हुआ, सीधा हॉस्पिटल लेके उस बॉडी को डाल दिया गया। कहते हैं फिर उन्होंने ये बताया कि जैसे ही आप यूएसए वाले घर में एंटर हुए तो सबसे पहले उस बूढ़ी औरत की जो aatma थी, सबसे पहले उसने टारगेट किया आपकी मम्मी को। आपको जब आपने घर शिफ्ट किया तो उस दौरान आपको ऐसा लगा कि आपकी मम्मी बूढ़े लोगों की तरह रिएक्ट कर रही है? उन्होंने कहा हाँ, मतलब ऐसा लगता था कि मम्मी झुक के चल रही है, कभी कांप रही है, कभी छोटी छोटी बात पर चिड़चिड़ी हो रही है। कहता ऐसा ही हुआ, उस बूढ़ी औरत की जो स्पिरिट थी, aatma थी, आपकी मम्मी की बॉडी के अंदर घुस गई। थोड़े थोड़े दिन में करते करते जो उस बूढ़ी औरत को बीमारियां थी वो आपकी मम्मी को लग गई।
और जो आपकी मम्मी को मेजरली पेन था बैक में और सर पे, वो उसी की वजह से था, क्योंकि जब वो लेडी मरी, सबसे पहले जैसे मैंने बताया कि उसकी हिप की बोन टूटी और सर पे चोट लगी, तो सेम प्रॉब्लम आपकी मम्मी को रहने लग गई। उनको ऐसा लगता था ना कि पीछे कोई दर्द हो रहा है। उन्होंने कहा, मम्मी बोलती थी कि उनके ऐसा लग रहा है कि पीछे कोई चोट लग गई। कहती है एग्जैक्टली बेटा यही सब चीज़ें हुई थी, लेकिन आपकी मम्मी को वो स्पिरिट थोड़े दिन के अंदर पूरी तरीके से डैमेज करके मार देती, लेकिन पता नहीं क्या हुआ है क्या नहीं, आपके पापा ने कुछ मंत्र जाप वगैरह करे हैं, उसकी वजह से पूरे घर के अंदर और घर के बाहर पीली रंग की, सिंदूरी रंग की ऊर्जा दिखाई दे रही है और मेरे को साक्षात Bageshwardham वाले Balaji घर में बैठे हुए दिखाई दे रहे हैं। वो पूरी फैमिली जब ये बात सुनते हैं, कहते हैं Balaji दिखाई दे रहे हैं, मतलब कहते हैं आपके पापा ने बेटा जब संकल्प लिया और नारियल स्थापित किया, कुछ ही दिन के अंदर आपके पापा को जो बंदरों के दर्शन हुए थे वो बंदर नहीं थे, वो साक्षात Balaji के दूत थे जो बंदर के स्वरूप में आपके घर पे आए। उन्होंने घर के ऊपर प्रोटेक्शन लगाई, पूरे घर को बांधा, और जो आपके पापा को चक्र दिखाई दिया था, यंत्र, उस यंत्र ने क्या किया, आपकी मम्मी की बॉडी के अंदर जो बूढ़ी aatma की स्पिरिट थी, बूढ़ी औरत की सॉरी स्पिरिट थी, उस स्पिरिट को उस यंत्र के अंदर ले लिया और धीरे धीरे करते करते घर में जो भी मलिनता थी, मतलब नेगेटिविटी थी, वो पूरे घर से साफ हो चुकी है। अब आपकी मम्मी इसलिए बिल्कुल ठीक है और बाकी के लोग इसलिए बीमार नहीं हो पाए क्योंकि जब वो स्पिरिट बाकी लोगों को टारगेट करना चाह रही थी, उससे पहले ही Balaji के दूतों ने पूरी aatma को ही अपने साथ लेके चले गए। तो वो अनुराग कहता कि ये पॉसिबल कैसे हुआ? कहते हैं आपके पापा ने जब 21 दिन का संकल्प लिया, उन्होंने जब रेगुलर मंत्रों का जाप किया, उस मंत्र से उनकी अर्जी Bageshwardhamsarkar ने कबूल करी और ये सब चीज़ें हुई। ये सुनने के बाद अनुराग और अनुराग की बहन मतलब इतने घबरा गए, कहते हैं कि ये पॉसिबल कैसे है। मतलब आप समझ सकते हो कि जिस लड़के ने कभी पूजा पाठ नहीं किया और जिसने इन सब चीज़ों पे कभी बिलीव नहीं किया, उसके सामने एकदम से ये चीज़ें आए तो उसको कैसा लगेगा, हर कोई शॉक्ड हो जाएगा। तो ये सुनने के बाद ना, जो अनुराग और अनुराग की बहन जिन पूजा पाठों को इन सब चीज़ों को स्टूपिड समझते थे, उन्होंने इन सब चीज़ों पे बिलीव करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद जब अनुराग और अनुराग की पूरी फैमिली वापस यूएसए गए, सबसे पहले उन्होंने घर के अंदर Balaji के नाम का हवन करवाया और पूरे घर को शुद्ध किया।
और जो लड़का, जो अनुराग कभी इन सब चीज़ों को नहीं मानता था, वो अपने हाथ से Hanumanji की मूर्ति घर पर लेके आया और उसने Balaji महाराज को घर के अंदर स्थापित किया। और आज अनुराग और अनुराग की पूरी फैमिली Hanumanji की बहुत बड़ी भक्त है। ये वाला इंसिडेंट जब मेरे को मेरे ऑफिशियल मेल पे रिसीव हुआ और मैंने पढ़ा तो I was so shocked कि how is it possible कि जिस परिवार ने आज तक Hanumanji की पूजा नहीं करी, मात्र 21 दिन के संकल्प से, मात्र 21 दिन के जाप से कैसे Hanumanji ने अपने दूत महाराज घर में भेजे और पूरे परिवार को संकट से मुक्त किया और अनुराग की मम्मी को बिल्कुल ठीक कर दिया। मैं ये नहीं कहता गाइस कि हर चीज़ के पीछे ये भूत प्रेत वाला रीज़न ही होता है, बट कहते हैं कि जब कोई रास्ता दिखाई नहीं देता ना, इकलौता भगवान का रास्ता दिखाई देता है। तो आप जिस भी देवी देवता को, अपने पितरों को, जिनको भी मानते हैं, उनको प्लीज़ पूजिए। कहते हैं कि कोई ऐसी एनर्जी है जो हमारे साथ काम कर रही है। अगर आपके पास भी अनुराग की story की तरह ही ऐसी कोई इंस्पिरेशनल story है या फिर कोई ऐसा इंसिडेंट है जो आप मेरे साथ शेयर करना चाहते हो और आप चाहते हो मैं पॉडकास्ट के थ्रू लोगों तक शेयर करूं, तो आपको स्क्रीन पे एक ऑफिशियल मेरा मेल दिख रहा होगा, इस पर आप अपनी पूरी story लिख के भेज सकते हैं। मैं ट्राई करूंगा एज सुन एज पॉसिबल वो story लोगों तक पहुंचाऊं। और अगर आप चाहते हैं कि आपके नाम को, आपके फैमिली के नाम को और आपकी लोकेशन को प्राइवेट रखा जाए, उसका मैं पूरा ध्यान रखूंगा। एंड उसके अलावा अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं जैसे अनुराग के घर में थी और अभी तक सॉल्व नहीं हुई है, या फिर कोई ऐसी प्रॉब्लम है रिलेटेड टू फाइनेंस या रिलेटेड टू हेल्थ, अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम से आप निकल रहे हैं तो आपको स्क्रीन पे कॉन्टैक्ट नंबर भी शो हो रहा होगा। ये वाला कॉन्टैक्ट नंबर मेरे ही एक टीम मेंबर का है, आप इस पर अपनी जो भी परेशानी है वो लिख कर भेज सकते हैं। इस वाले कॉन्टैक्ट नंबर पर नॉर्मल कॉल्स अलाउड नहीं होगी, प्लीज़ मार्क, इस वाले कॉन्टैक्ट नंबर पर नॉर्मल कॉल्स अलाउड नहीं होगी, only WhatsApp messages are allowed. तो आप अपनी पूरी प्रॉब्लम्स या अपनी पूरी story इस वाले कॉन्टैक्ट नंबर पर लिखकर भेज सकते हैं। मैं ट्राई करूँगा एज सुन एज पॉसिबल जितने भी मेरे पॉडकास्ट पे गेस्ट आते हैं उनकी हेल्प के थ्रू आपकी हेल्प कर पाऊँ as soon as possible. And जब तक के लिए if you love this video please like this video and don't forget to subscribe this channel. जब तक के लिए keep loving, keep watching. This is Shivam Agarwal. Thank you so much guys.